तो क्या मामला है आपका?
कुछ नहीं ये आशा बहू का जो एनम है उनका लापरवाही से ये बच्चा डोज ज़्यादा दे दिया ना इंजेक्शन के।
दवा भी कुछ पिलाई गई थी क्या उनको?
हाँ सर जो बूंद जो दवा एक बूंद पिलाई जाती थी तो छः छः बूंद दवा पिलाई है दो दवा थी एक पीली थी एक लाल थी।
नहीं, आपने नहीं। साथियों नमस्कार, are india news में आपका स्वागत है। मैं रामकृष्ण पांडे। साथियों, आज हम आपको कनकपुर ग्राम सभा में लेके आया हूं जो बल्दीराय तहसील के क्षेत्र में आता है। कल आप एक वायरल खबर को देख रहे होंगे कि एक डेढ़ माह के का बच्चा चलते उसका देहांत हो गया, उसकी जान गई। तो उनके परिवार के लोग बैठे हैं, ये उनकी शायद मम्मी जी हैं, हम उनसे चर्चा करेंगे कि क्या हुआ था उसके साथ में और क्या घटना हुई। आ, आपका शुभ नाम?
पूजा नाम है।
हस्बैंड का क्या नाम है?
वीरेंद्र कुमार।
क्या हुआ है पूरी वारदात आप बताएंगे?
मेरे बच्चों को कुछ नहीं हुआ था, पूरी तरीका से अच्छा था, खेल रहा था। बलाई की चलो टीका लग रहा, हमने गए टीका लगवाई, उसके बाद एक साथ में पाँच पाँच टीका लगाई।
क्या कोई ये दिखाएंगे? ये टीके जो लगाए गए हैं वो सीधा इस पर एंट्री हुए हैं और आप देखेंगे पाँच तीन दो हज़ार बाईस, पाँच तीन दो हज़ार बाईस के पांच टीके यहाँ पांच बार फिलहाल उसके डेट डाली गई है।
हाँ सर। हाँ सर।
टीके क्या लगाया ये तो वहाँ की मैडम ही जानेंगे कि उन्होंने क्या लगाया। तो कब हुआ, कैसे, क्या बच्चे के साथ क्या हुआ था?
टीका लगाई जब से हमारा बच्चा चिल्ला नहीं बंद करिया, सारी रात सारा दिन रोता रहा। उसके बाद कल जब रोते रोते उसका गला भी सूख गया। हमने इनको फ़ोन किया आशा को, कहा कि मेरे बच्चे की तबीयत ठीक नहीं है। इसने कहा आओ मेरे घर। हमने गए अपने साधन से, इन्होंने कहा कि आओ। हमने गए तो वहाँ बोल रही हैं कि वहाँ इनके घर वाले से पूछे कि कहाँ गई, तो बोल रही हैं कहीं कहीं गई हैं, है नहीं। तो हम लोग चले गए वहाँ सेंटर पर। रूबी रानी
नहीं, अस्पताल अस्पताल लेके नहीं गए?
नहीं सर, वहाँ रूबी रानी ने कहा कि यहाँ लेकर आओ मेरे सेंटर पर।
सेंटर कहाँ है?
अंजर। तो वहाँ ले गई तो बोले कि बच्चे को देखी मेरी, तो हम कहा दूध नहीं पी रहा है, जब से आपने सुई लगाई ज़्यादा तकलीफ़ है।
तो वहाँ ले जाने के बाद क्या हुआ?
तो बोल रहे हैं कुछ नहीं है, गैस बनी है, ठीक हो जाएगा, इसे कहीं मत ले जाना, ले जाओ घर।
नहीं, जैसे जब तबीयत बिगड़ने लगी और तबीयत बिगड़ते के बाद आपने उनको सूचना दी, उसके बाद उन्होंने अस्पताल भेजने की कोई सलाह नहीं दी?
नहीं सर।
कहीं कहीं मत ले जाना, हमारे लगे हमारे हमारे पास लाओ, ओकरे बाद अंते न लेके जो दूसरे
आप कौन है?
हमारी
वहाँ।
आप कितनी उम्र क्या थी बच्चे की?
कहीं हाँ सर।
डेढ़ माह का था।
तो दवा भी कुछ पिलाई गई थी क्या उनको?
बड़े जो ना है
हाँ सर, जो बूंद जो दवा एक बूंद पिलाई जाती थी तो छः छः बूंद दवा पिलाई है। दो दवा थी, एक पीली थी, एक लाल थी।
एक बार दो दवा।
नहीं, आपने नहीं पूछा ये दवा किस चीज़ की है?
नहीं सर, उस समय मैंने कुछ नहीं पूछा उनसे।
अच्छा, प्रशासन की तरफ से कोई आया? जैसे आ, मेडिकल डिपार्टमेंट से या कहिए कि सरकारी अस्पताल से, जिला सुल्तानपुर से, या कहिए बल्दीराय की जो प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र है वहाँ से कोई आया यहाँ?
हाँ सर हाँ। हाँ सर, कल आए थे।
कौन कौन आया था?
नाम
कोई अधिकारी
हाँ सर।
अधिकारी आए हैं दवा लेके आए हैं।
दवा लेके आए?
कल दवा बांटे हैं गाँव भरे में सब बच्चों का दिए कुछ आराम हल्का राहत है और राहत ना है ना।
बाकी बीमार सारे बच्चे हैं। तो तो इनका आरोप है कि दवा पिलाने की वजह से सारे बच्चे बीमार हुए। हम अभी आपको और बच्चों से मिलाते हैं। साथियों, हम दूसरे बच्चे के पास भी आए हैं जो वैक्सीन वैक्सीनेशन के बाद बीमार हुआ था। तो आप अस्पताल गए थे?
हाँ।
क्या नाम है आपका? अंशु। पापा का क्या नाम है?
जगदीश प्रसाद।
जगदीश प्रसाद। तो क्या हुआ था बेटा आपको? पैर में क्या कोई समस्या है?
हाँ।
इसी पैर में दिक्कत है?
हाँ।
आप बीमार हो गए थे?
हाँ।
कैसे बीमार हो गए, कुछ पता है?
हाँ। हाँ।
क्या बताओ?
बुखार
बुखार धरे रहा।
हाँ।
दादाजी, कैसे बीमार हुआ है बच्चा? आपके यहाँ वैक्सीनेशन का एक जो खबर वायरल हो रही कि वैक्सीनेशन टीका लगाने के बाद ही बच्चा बीमार हुआ।
हाँ। हाँ। नहीं टीका लगा के बीमार हुआ था। टीका लगे के बाद बुखार तीन रोज दो रोज तो उठ ही ना पाया। उसके बाद ये पैर से चल ही नहीं पा रहा है।
अच्छा, पैर से पैर से समस्या है।
हाँ पैर से समस्या है चल नहीं पा रहा है।
अभी प्रशासन की तरफ से कोई आया?
अब आए तो एक दिन आवा रहे
नहीं, बीमार होने के कितने दिन बाद आपको दवा मिली बच्चों को लगाने के लिए या खिलाने के लिए?
हम तो।
क्या कहेंगे? माता इनकी कौन है? माँ इनकी कौन है? बच्चा कैसे बीमार हुआ?
इसको टीका लगा था तो उसी से बीमार हुआ दो दिन तक का बुखार था और उसके बाद दवा पहले से रखी थी उसको खिलाई।
नहीं, ये जो आप लिया है, ये कार्ड है आपका, वैक्सीनेशन का कार्ड है। कई वर्ष का है ये बच्चा?
पाँच।
पाँच वर्ष का बच्चा है। अभी जो कल उन्होंने परसों जब बच्चों को लगाया इंजेक्शन, वो उन्होंने कहाँ एंट्री किया है?
यहाँ पे।
अच्छा, ये पाँच तीन दो हज़ार बाईस को एक ही बार उन्होंने एक ही डोज दी है क्या?
इसको हाँ एक
लेकिन दवा की वजह से ही बीमार हुआ। तो ये सेकंड बच्चा है, हम आपको अभी तीसरे बच्चे के पास भी ले चलेंगे। अब तो स्वस्थ हो बेटा, ठीक हो? अब बुखार नहीं है?
नहीं बुखार नहीं है पैर में सूजन है।
खड़े हो जाओ जरा, खड़े हो जाओ। ये देखेंगे कि पैर में स्वेलिंग हमें लग रही है कि पैर में ये स्वेलिंग है, इस पैर में, और ये पैर की स्वेलिंग अच्छा इसी की वजह से है।
तो साथियों, ये बच्चा है जो उसी वैक्सीनेशन का शिकार है। जो आप देखे होंगे कि अभी तीन दिन पहले वायरल वीडियो या खबरों में ये हुआ था कि बच्चा बीमार है, वैक्सीनेशन के एक बच्चे की जान चली गई। उसी में हम ये देखेंगे ये बच्चा भी बीमार है। क्या हुआ था?
सर इसका इंजेक्शन लगा है इसके पैर में सूजन आ गए बुखार है।
बुखार है।
जी सर दवा पिलाने से आराम भी नहीं हुआ।
तो दवाई कुछ हुई इनकी? सरकार की तैयार उसके अस्पताल की तरफ से कोई सहायता मिली?
नहीं नहीं कल ब्लाक से आए थे दवा दिए थे।
तो इलाज से फायदा है?
नहीं सर इस पर गांठ पड़ गई है जलन है इस पर।
जलन है।
जी सर।
बच्चा आपको भी तबीयत खराब है? क्या नाम भैया? रितेश। बीमार रहा?
कहते बुखार गोड़
बुखार रखे रहा। कैसे बीमार हुआ? अच्छा, ये भी बच्चा आपका ही है? आपका कौन है?
ये हमारा बेटा बच्चा है।
अच्छा, तो कैसे बीमार हुआ ये?
हाँ। ये सुई लगवा दी पोलियो वाली।
पोलियो वाली सुई से बीमार हुआ कि कोई और वैक्सीनेशन हुआ था?
हाँ।
पोलियो की सब।
नहीं सुई सुई लगा दी और लागत रहा नहीं कोई परेशानी नहीं।
अच्छा, को, कौन सुई लगाया ये पता नहीं, कार्ड तो होगा, मिला होगा ना कार्ड आपको? तो जरा ले आएंगे उसको।
तो क्या मामला है आपका?
कुछ नहीं, ये आशा बहू का जो एनम है उनका लापरवाही से ये बच्चा डोज ज़्यादा दे दिया ना इंजेक्शन के, इसलिए उसका एक्सपायर हुआ। और जो बच्चे हैं, हमारी लड़की क्या है वो भी चार सुई लगा दिए हैं, उसके भी बुखार उखार रहता है।
नहीं तो कब का मामला है?
ये पाँच तारीख को।
पाँच तारीख को।
जी।
कौन लगाया है?
एनम लगाए हैं और मीरा आशा बहू
एनम क्या नाम है?
और रूबी।
रूबी।
जी।
इन्हीं के द्वारा इंजेक्शन लगाया गया क्या इंजेक्शन लगाया गया है?
जी सर। हमारे बच्चों को भी चार सुई लगी है।
और जो बच्चा अभी एक्सपायर हुआ है?
उसको छः लगी है, चार सुई में लगाई।
छः चार सुई में छः इंजेक्शन लगाए।
जी। जी हाँ।
अच्छा, तो उसके बाद क्या प्रक्रिया हुई इंजेक्शन के बाद कुछ पता है आपको?
अब सर तो पोस्टमार्टम में आने के बाद पता लगेगा ना, लेके गए तो।
अच्छा, तो पाँच ही तारीख को एक्सपायर हुआ?
नहीं सर, अभी कल सात तारीख को।
सात तारीख को।
जी।
पाँच तारीख से सात तारीख के बीच में कुछ दिक्कत थी उसको?
जी हाँ, रो रहा था बहुत। बच्चा जिस दिन सुई लगा उसी दिन से रो रहा था। फिर उसको लेके भागे तो उसने बोला कि
हम्म,
तो वो लेके गए वहाँ पे दवा कराने के लिए, तो बताएं कि दवा नहीं कराओ इसकी, वो गैस बनी हुई है, बस आराम हो जाएगा।
हम्म।
तो उसने आराम आराम क्या हुआ, फिर बोले कि हाँ दिखाने के लिए, तब भी अपना बच्चा है नहीं मन करा, लेकिन जाने के लिए फिर वहाँ पे गया, पता लगा एक्सपायर हो गया है बच्चा।
तो यहाँ पर कोई अधिकारी कर्मचारी यहाँ कोई पहुँचे नहीं?
आए थे, कल आए थे, आज भी आए थे।
अच्छा, कौन कौन आया था?
जी। स्वास्थ्य के स्वास्थ्य केंद्र वाले आए थे।
अच्छा, और जिले से कोई नहीं आया?
जब पता नहीं जिले तो शायद नहीं आए थे, लखनऊ से आई थी और हाँ लखनऊ शायद आए थे सीएमओ।
सीएमओ तो जिले से ही आए होंगे।
जी।
आपके बच्चे का क्या नाम है?
चाहत कुमारी।
कितने साल की है?
साल नहीं अभी तीसरा महीना लगा है, ढाई महीने को होगी।
अच्छा जितने बच्चे को इंजेक्शन लगा है सब ढाई तीन महीने चार महीने ऐसे हैं?
नहीं, कोई पाँच साल का भी है, कोई दो साल का भी है, कोई थोड़ा भी और कम भी है।
मतलब सबको दिक्कत है
सबसे छोटे उम्र में हमारी लड़की थी या तो इनका लड़का, सबसे लड़का इनका लड़का उम्र था।
जो एक्सपायर हुआ।
जी हाँ। और उसके बाद में मेरी लड़की थी जिसके हल्का बुखार आता है, दवा पियाने से ठीक आता है, फिर बुखार आता है, ऐसे होता है उसको भी।
अच्छा थाने पे कुछ कंप्लेन वगैरह हुई है?
जी हाँ, एफ आई आर हुआ, तीन नाम।
किसके किसके नाम हुआ?
नाम हुआ मीरा देवी, और उसके बाद में अर्चना सिंह आंगनबाड़ी के हैं, और एनम के नाम हुआ रूबी
अच्छा अच्छा हम्म, अच्छा तो एफ आई आर हो गई है तीनों के नाम?
जी सर।
अच्छा तो उसके बाद जो प्रशासनिक अधिकारी आए थे जिले से आए थे कुछ आश्वासन दिए हैं?
कुछ नहीं, वो तो हम थे नहीं यहाँ पे सर, फिर हम अपने घर पे थे जब आए थे, लेकिन वो उसने बोला पोस्टमार्टम के लिए, तो वहाँ पे लेके गए हम।
हम्म, अच्छा।
अब जब आएगा रिपोर्ट में तो पता लगेगा कि क्या है क्या नहीं।
पोस्टमार्टम रिपोर्ट नहीं आई?
अभी नहीं आई।
ठीक।